जी तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, 2024 में एक सवाल किया गया, give two uses of pH. ये है page number 34, chapter number 10, acid bases and salts. इस सवाल का क्या जवाब होगा? देखें, आपके सामने ये यूज लिखे हुए हैं, तीन यूज pH के दिए गए हैं। pH को मैंने डेलिबरेटली एक्सप्लेन किया है, मेरा लेक्चर ज़रूर देखिएगा। आप pH लिखें यूट्यूब सर्च बार पे और आगे GS ACADEMY लिखें, आपको मेरा लेक्चर मिल जाएगा। बहरहाल यूजेस क्या है pH की, इसका जवाब मालूम करते हैं। It is use to determine acidic and basic nature of solution. अगर आपके पास कोई भी सॉल्यूशन है तो वो एसिड है या बेस है, ये कैसे पता लगेगा? बहरहाल pH आपकी हेल्प करेगा ये बताने के लिए। सेकंड यूज इसका ये हो सकता है कि इसको medicine culture at microbiological particles concentration of H plus ion. अब H plus ion यानी कि अगर आयंस का अंदाज़ा हो तो हम अच्छी मेडिसिन्स बना सकते हैं और कुछ माइक्रोब्स को ग्रो कर सकते हैं, जिस तरह के बैक्टीरिया वगैरह को ग्रो किया जा सकता है, उसको आप कहेंगे कल्चरिंग। इस टेक्निक को कल्चरिंग कहते हैं। और अमूमन बैक्टीरिया को ग्रो किया जाता है एक कार्बोहाइड्रेट की मदद से, that is eager. लेकिन उस एगर का pH क्या होना चाहिए और उसका pH ही बेसिकली बताएगा कि कौन सा बैक्टीरिया अच्छा ग्रो कर सकता है। जैसे आपको भी कंडीशन सही है रहने के लिए, अगर प्रेशर, एटमॉस्फेरिक कंडीशंस अच्छी होंगी तो आप अच्छा ग्रो करेंगे। प्यारे बच्चों, इसके अलावा pH का एक और इस्तेमाल है। pH को आप इस्तेमाल कर सकते हैं for the preparation of solutions, जिनकी कंसंट्रेशंस आपको पता होनी चाहिए। रिक्वायर्ड कंसंट्रेशंस यानी कि आपकी मर्जी की कंसंट्रेशंस। कंसंट्रेशंस कहते हैं किसी भी चीज़ के गाढ़ेपन को, किसी भी चीज़ की रिक्वायर्ड वैल्यूज़ को, necessary for the certain biological reactions. क्योंकि अगर आप रिक्वायर्ड कंसंट्रेशंस लेंगे उसकी मदद से आप बायोलॉजिकल रिएक्शंस कर सकते हैं। लिहाजा pH का इसमें भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल है। एंड आई होप सो आप तीनों पॉइंट्स याद कर लेंगे, क्योंकि 2024 में यह सवाल किया गया था आपसे। मज़ीद वीडियोस के लिए यूट्यूब के ऊपर आप किसी टॉपिक या क्वेश्चन को लिखें और साथ GS ACADEMY लिखें, आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी। That's it. Subscribe.
Thank you for watching.
GS Academy.